हेलो एवरीवन, जैसे कि आपको स्क्रीन पे दिख रहा है, आज हम डिस्कस करेंगे Gas Welding Torch के बारे में। जैसे कि हमने इससे पहले डिस्कस किया था ऑक्सी एसिटिलीन वेल्डिंग के बारे में, तो वहाँ पर जो एसिटिलीन एंड ऑक्सीजन मिक्स होती है वो कहाँ पर मिक्स होती है और कहाँ से हमें मिलती है, डेट इज़ टॉर्च हमारा। तो टॉर्च का क्या फंक्शन होता है और दिखने में कैसा होता है वो हम आज देखने वाले हैं। जैसे कि मैंने यहाँ पर एक डायग्राम लगाया है ये वाला, तो इस तरह का हमारा एक टॉर्च होता है। डायग्राम में बहुत बड़ा दिखाई दे रहा है अभी, लेकिन जब हमारा पूरा इक्विपमेंट के साथ में जब अटैच होता है तब ये एक छोटा सा पार्ट होगा पूरे इक्विपमेंट के कंपैरिजन में। ओके, तो इसके बारे में आज डिस्कस करते हैं। जो हमारा टॉर्च होता है उसको हम नॉर्मली टॉर्च भी कहते हैं, या फिर Gas Welding Torch बोल लो, या फिर blow Pipe torch बोल लो, एक ही मीनिंग है सबका। क्या काम में आता है? एक डिवाइस होता है जो कि मिक्स करने के लिए काम में आता है acetylene and oxygen in correct proportion. मतलब कितना ऑक्सीजन आएगा, कितना एसिटिलीन आएगा, वो कितने प्रपोर्शन में मिक्स करना है हम इस टॉर्च की हेल्प से कर सकते हैं। ठीक है, और वो जो मिक्सचर होगा हमें कहाँ मिलेगा? टिप ऑफ द टॉर्च पे मिलेगा। क्लियर? ये टिप ऑफ द टॉर्च। दो टाइप की टॉर्च होती है, एक होता है आपका लो प्रेशर जिसे हम इंजेक्टर टॉर्च भी कहते हैं, एक होता है हमारा मीडियम प्रेशर जिसे हम इक्वल प्रेशर टॉर्च भी कहते हैं। ये मैंने एक डायग्राम यहाँ पर शो किया है, ये डायग्राम है हमारा ऑक्सी एसिटिलीन वेल्डिंग का, जो कि हमने डिस्कस कर लिया है। तो इसमें जो यहाँ पर ये वाला पार्ट है जो मैंने अभी राउंड किया है, जिसे मैंने एक सर्कल बनाया है, वो वाला जो पार्ट है वो होता है हमारा टॉर्च। एक सिलेंडर हमारा यहाँ पर लग रहा है ऑक्सीजन का, एक लग रहा है हमारा एसिटिलीन का, दो सिलेंडर है। इन दोनों सिलेंडर से क्या गैसेस निकल रही है? एक से ऑक्सीजन निकल रही है, एक से एसिटिलीन गैस निकल रही है। ये गैस कहाँ मिलेगी? इस टॉर्च में जाके मिक्स होगी एंड इसके जो टिप है, ये वाला जो टिप है इस टॉर्च का टिप, यहाँ से क्या होगा? एग्जिट होगा, हमें मिलेगा। ठीक है, मिक्स होके। तो ये इसका फंक्शन होता है टॉर्च का। अब आगे देखते हैं, जो लो प्रेशर टॉर्च होती है, लो प्रेशर टॉर्च किस लिए काम में आएगी? ये स्पेशली डिज़ाइन की जाती है जब हम एसिटिलीन को लो प्रेशर पे यूज़ करते हैं। हमने low pressure gas welding, high pressure gas welding भी डिस्कस किया था ऑक्सी एसिटिलीन के वीडियो में साथ ही में ही। तो यहाँ पर जब अगर एसिटिलीन हमारी लो प्रेशर पे होती है तो हम इस टाइप की टॉर्च को यूज़ करते हैं। जो प्रेशर रखा जाता है वो रखा जाता है बहुत कम, पॉइंट सेवन के जी पर सेंटीमीटर स्क्वायर, ये स्क्वायर है, ठीक है। और यहाँ पर जो ऑक्सीजन का प्रेशर होता है वो हाई होता है। तो इसमें जब काम कौन सी आएगी? लो प्रेशर आपकी टॉर्च काम में आएगी। एक होता है हमारा हाई प्रेशर, या जिसे मीडियम प्रेशर कहते हैं हम जनरली, या फिर उसे इक्वल प्रेशर टॉर्च भी कहते हैं।
इसमें क्या होता है, जो ऑक्सी जो ऑक्सीजन होगी वो तो हाई प्रेशर पे ही होगी। ऑक्सीजन वहाँ पर भी हाई प्रेशर पे थी, यहाँ पर भी हाई प्रेशर में। डिफरेंस क्या है, एसिटिलीन जो हम यूज़ कर रहे हैं वो हम यहाँ पर जो उसका प्रेशर है वो उसका इक्वल यूज़ कर रहे हैं वन के जी पर सेंटीमीटर स्क्वायर, ना बहुत ज़्यादा ना बहुत कम, हमने एक इक्वल मना मान लिया है कि वन के जी पर सेंटीमीटर स्क्वायर पे हम यूज़ करेंगे, तो इसी प्रेशर पे हम उसे यूज़ करते हैं। क्लियर। अब अगर बात करें दोनों टॉर्चेस की, तो दोनों में क्या होता है, दो निडल वॉल्व होते हैं। दो निडल वॉल्व किसके लिए, फ्लो को रेगुलेट करने के लिए। एक में होगा ऑक्सीजन का फ्लो एंड एक में होगा आपका, एक में होगा ऑक्सीजन का फ्लो और एक में होगा आपका एसिटिलीन का फ्लो। तो इनको रेगुलेट करने के लिए दो निडल वॉल्व लगे होते हैं और मिक्सिंग चैम्बर क्या करता है, गैसेस को मिक्स करता है। क्लियर। अब दिखने में कैसा होता है, इस तरह का डायग्राम होता है। यहाँ पर आपको दिख रहा होगा, एक डायग्राम मैंने बनाया है कि हम जब अपने हाथों में देखें तो वो कैसा टॉर्च दिखेगा, वो इस तरह का दिखेगा, ठीक है। लेकिन अगर एक स्केमेटिक डायग्राम अगर बात करें कि स्केच बना दिया, तो ये वाला एक डायग्राम दोनों मैंने यहाँ पे शो कर दिए। तो ये नाइन और टेन, ये दो मैंने जो राउंड किया है, ये हमारा एक तो है ऑक्सीजन का एंट्रेंस, एक है हमारा एसिटिलीन का एंट्रेंस। जो एट वाला सेक्शन है वो ग्रिपिंग के लिए है, जो सेवन वाला सेक्शन है ये वाला, ये ऑक्सीजन वॉल्व है। सिमिलरली जो ये सिक्स वाला सेक्शन है ये हमारा एसिटिलीन का वॉल्व है। बीच में हमारा मिक्सिंग चैम्बर है, ये हमारा टॉर्च का माउथ है, ये हमारी मिक्सिंग ट्यूब है यहाँ पर, ये वाली जिसे टू से मेंशन किया है। तो ये डायग्राम आपको लर्न करना है, इसके जो हर एक पार्ट का नाम है वो आपको अपने माइंड में याद करना है। एंड एग्जाम में अगर जो टॉर्च के बारे में क्वेश्चन आता है तो बेसिकली छोटा क्वेश्चन फॉर्म होता है कि वेल्डिंग टॉर्च क्या होती है, उसका क्या फंक्शन होता है, कितने टाइप्स की होती है, तो हमें ये डायग्राम वहाँ पर कंपलसरी ड्रॉ करना है। बिकॉज अगर आपने पूरा थ्योरी लिख दिया, डायग्राम नहीं बनाया, तो आपके मार्क्स वहाँ पर डिडक्ट हो जाएंगे। क्लियर। तो ये था हमारा टॉर्च के बारे में। अब एक आता है टॉर्च टिप के बारे में। टॉर्च टिप क्या होती है, ये बेसिकली अलग पार्ट नहीं है, इसी का ही एक सब पार्ट आप मान सकते हो। इसका काम क्या होता है, जो हमारा टॉर्च है, टॉर्च के लास्ट में जो टिप होती है, जैसे कि अभी मैंने यहाँ पर शो किया था, जैसे कि हमारा ये वाला डायग्राम था, इस वाले डायग्राम में जो ये लास्ट वाला जो पार्ट है, जो उसकी टिप है, उस टिप की हम बात कर रहे हैं। क्लियर। अब वापस से देखते हैं उसी डायग्राम को। जो ये टिप होती है, ये वाली टिप, ये अलग अलग तरह की होती है। इस पर एक थ्रेडेड पोर्शन होता है जिसको हम क्या करते हैं, जो हमारी टॉर्च है उससे हम थ्रेडेड पोर्शन को फिट कर देते हैं। तो इसको मैं क्या लिखा है मैं वो भी बता देती हूँ एक बार। For different types of jobs different tips are used. अलग अलग जॉब के लिए अलग अलग टिप यूज़ करते हैं। जो टिप की साइज होती है वो हम किस तरीके से स्पेसिफाई करते हैं, आउटलेट होल डायामीटर से, कि आउटर आपका जो होल डायामीटर है वो कितना है, उसके हिसाब से हम उसका क्लासिफिकेशन, उसको स्पेसिफिकेशन उसका करते हैं।
एक से ज़्यादा होल भी टिप में प्रोवाइड किए जा सकते हैं, जैसे कि मैंने यहाँ पर जो डायग्राम लगाया है उसमें एक से ज़्यादा होल है, इस तरह से आपका क्रॉस सेक्शन बन रहा है, ठीक है। The tip is screwed और fitted on the front end of the torch. जैसे कि मैंने आपको बताया कि हम इसको फिट कर देते हैं जो हमारा एंड होता है फ्रंट एंड टॉर्च का, उसके साथ में। तो ये होती है हमारी टॉर्च टिप। इसके भी मैंने अलग अलग डायग्राम्स यहाँ पर मेंशन कर दिए ताकि आपको थोड़ा सा रिलेट कर पाओ, अपने माइंड में सोच पाओ कि हाँ इस तरह की टिप होती है। सब पे एक थ्रेडेड पोर्शन है, सब पे एक थ्रेडेड पोर्शन यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है, लेकिन जो सबका आगे का जो क्रॉस सेक्शन है, जो आगे का जो डायमीटर है होल का, वो सबका अलग अलग है। यहाँ पर ये अलग मिलेगा, यहाँ पर कुछ अलग है, यहाँ पर कुछ अलग है, यहाँ पर कुछ अलग है। और इसी के हिसाब से हमने क्या करना है, अपना जो हमारा टॉर्च है उसको हम स्पेसिफाई करते हैं। क्लियर? अगर ये वीडियो अच्छा लगा है, हेल्पफुल रहा है, तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye.